नेही तरह कॉंग्रेस और GDS की सरकारों ने किसानों की समश्याओं को भी हमेशा लटकाए रखा है। कॉंग्रेस के सासन में गन्ना किसानों का बकाया एक बहुत बड़ी समश्या रहती थी। लेकिन बीजेबी सरकार ने उसके स्थाई समाधान पर भी काम किया बिते नव वर्षों में हमने गन्ने से इथे नौल बनाने पर बहुत अधिक बल दिया कॉंग्रेस के पास इसको लेकर ना तो सोच थी ना ही इसके लिए सही नियत थी कि साल 2004 में कॉंग्रेस ने कहा कि पैट्रोल में पांच प्रतिशत इथेनौल ब्लेंड करेंगे लेकिन दस वर्षों में ये तीन प्रतिशत से जादा नहीं कर पाए पांच का लक्ष रखाता वो भी नहीं कर पाए तील परा करके उनका काम अटक गया जबकि बीजेपी सरकार ने आपने सेवक को काम दिया दस प्रतिशत ब्लेंडिंग का टार्गेट भी समय से पहला पूरा करके दिखाया अब बीजेपी सरकार बीश प्रतिशत ब्लेंडिंग का लक्ष हासिल करने के तरफ बढ़ रही है सहोधर सहोधर यह रहे हैं जादा इथेनोल ब्लेंडिंग का मतलब है गन्ना किसानों को जादा पैसा मिलेगा गन्ना किसानों को समय पर पैसा मिलेगा जादा फसल होगी तो भी नुक्षान नहीं होगा कम फसल होगी तो भी नुक्षान नहीं होगा 2013-14 के बाद से लेकर पिछले सीजन तक 70,000 करोड रुपय का इथेनोल चीनी मिलों से खरीजा गया है साथियों कॉंग्रेस की गलत नित्यों के कारण गन्ना कोप्रेटिस पर बहुत अधिक दबावा गया था इस वर्ष के बजेट में इसके लिए भी हमने गन्ना कोप्रेटिस के लिए 10,000 करोड रुपय की मदद दी है गन्ना किसानों को एफार पी में भी डबल इंजिन सरकार का लाब मिला है पिछले नव वर्षों में एफार पी में हमने 900 रुपये प्रती मैट्रिक टन की बढ़ोतरी की है इसमें करना टका की बीजेपी सरकार 100 रुपये और जोड करके दे रही है